हेलो, नमस्कार, वनकम, सत श्री अकाल, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही चैनल Magnet Brains में। मेरा नाम है सत्यम शर्मा और हम पढ़ रहे हैं class 12th की Physics के डेरिवेशंस। ये जो सीरीज़ है एक्सक्लूसिवली आपके लिए लाई गई है क्योंकि मुझसे बहुत सारे बच्चे बोलते थे कि सर डेरिवेशन करने में बहुत दिक्कत होती है, रिवाइज करने में बहुत दिक्कत होती है। तो मैं ये चीज़ आपको पहले भी समझा चुका हूँ कि इस पर्टिकुलर लेक्चर सीरीज़ का आपको फ़ायदा कैसे उठाना है। देखो आप लोग शाणे लोग हो गए हो, इलेवन ट्वेल्थ में जब इंसान आता है तो पहली पहली बार जवान होता है, पहली पहली बार उसको प्यार होता है, हाँ हाँ सब कुछ पहली पहली बार होता है, है ना। तो यार यही चीज़ मैं आपको समझा रहा हूँ कि पहली पहली बार आप अच्छे नोट्स बनाना भी सीखते हो क्लास इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में, है ना। जो एट नाइन टेंथ में आप नोट्स बनाते हो वो भी नोट्स बनाना है, लेकिन उसमें कोई कला नहीं होती। जब आप इलेवन ट्वेल्थ में आते हो ना तो एक चीज़ आपको टेंथ तक डिक्टे क्या करते हैं, डिक्टेट कराते हैं आपको। टेंथ तक सिर्फ बताते हैं देखो अब आप बेटा ये लिख लेना, अब आप इसको ये लिख लेना, अब आप इसका ये लिखना, अब आप इसका इलेवन ट्वेल्थ में ऐसा नहीं होता। इलेवन इलेवन ट्वेल्थ में आपको बहुत सारी चीज़ें पढ़ाई जाती है, आपको खुद उसमें से देखना पड़ता है कि क्या चीज़ें काम की है, तो आप उसको लिखते हो नोट्स में। आपको जो चीज़ समझ में आती है कि नहीं इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप उसको नोट्स में नहीं लिखते। तो नोट्स बनाना भी क्या है, एक कला है, ठीक है। चलिए, तो मैं यही चीज़ आपको समझा रहा हूं कि जब मैं आपको डेरिवेशंस करा रहा हूं तो आप दिमाग में बैठा लो भैया इसको किस तरीके से हमको अपने यूज में लाना है जब हमारे एग्जाम में डेरिवेशन के क्वेश्चन आएंगे तब, ठीक है। अगर आपको इसी पर्टिकुलर टॉपिक को डीप में पढ़ना है तो अभिनव सर के लेक्चर्स आप जाकर देखिए, आपको वहां पर डेप्थ में पढ़ाया गया है। अगर आप इसी लेक्चर का क्विक रिवीजन करना चाहते हैं तो आशीष सर के लेक्चर्स आप देख सकते हैं, और अगर आपको डेरिवेशन ही पढ़ना है तो ये नाचीज आपको पढ़ा ही रहा है। अच्छा, ये नाचीज आपको कौन से चैप्टर के डेरिवेशन करा रहा है? Ray optics and optical instrument के। ठीक है, ठीक है, ठीक है। स्टार्ट करते हैं इस लेक्चर को, और हम डेरिवेशन देख रहे हैं किसका, linear magnification in terms of V and F. V and F. चलिए, हमको क्या करना है, linear magnification किसके टर्म्स में बताना है, वी और एफ के टर्म्स में बताना है, ठीक है। करते हैं। सबसे पहले लेंस फॉर्मूला लिखेंगे, one upon F is equals to one upon V, one upon F is equals to one upon V minus one upon U, ठीक है। इसमें हम क्या कर रहे हैं, इस इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर रहे हैं किससे, यू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। किससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, यू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो U by F is equals to U by V minus U by U, ये कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। U by F is equals to U by V minus one. U by V को इधर ही रहने देते हैं, तो you by we किसके बराबर हो जाएगा, you by we बराबर हो जाएगा U by F minus one के या प्लस वन के, इधर चला जाएगा तो U by F plus one हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, you by we जैसी कोई चीज को मैं जानता नहीं हूं, तो मैं जानता हूं किसको, we by you को, तो मैंने इसको we by you कर दिया। अभी मत करो सर, पहले इसको और सिंप्लीफाई कर दो, ठीक है, वो भी कर सकते हो। U plus F upon F कर दिया, you by we किसके बराबर आ गया, U plus F upon F के बराबर। अब इसको अल्टा पलटी कर दो, you by we को we by you की जगह कर दो। क्यों सर ऐसा क्यों कर रहे हैं, अभी समझ में आ जाएगा। V by U is equal to U plus F upon F. ये जो we by you है ये आपको किसकी याद दिलाता है, we by you आपको किसकी याद दिलाता है, we by you याद दिला रहा है मुझे मैग्निफिकेशन की। तो m is equal to U plus F upon F, U plus F upon F. सही किया है कि नहीं किया मैंने, बिल्कुल सही किया है, ठीक है ना। तो magnification in terms of U and F आ गया यार, चलो कोई बात नहीं, V and F करना था हमें तो हमने पहले U and F कर दिया है। क्या कर दिया है हमने, magnification in terms of U and F कर दिया है। कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं सर, कोई परेशानी नहीं। तो magnification in terms of U and F आ गया है, ठीक है ना। नेक्स्ट स्लाइड उसी की थी कि हमको मैग्निफिकेशन निकालना था किस, किसके टर्म्स में, U और F के टर्म में हमने निकाल दिया है। अब हमें किसके टर्म में निकालना है, अब हमें निकालना है V और F के टर्म में, V और F के टर्म में। तो मैं इसको मिटाता हूं, आप पहले नोट डाउन कर लो, ये किसके टर्म्स में है, U और F के टर्म्स में है मैग्निफिकेशन, ठीक है। चलिए क्लियर करूं, हाँ सर क्लियर कर दो, लो क्लियर किया मैंने। आ, नेक्स्ट V and F, अब हमको V and F के बीच में करना है एक रिलेशनशिप सेटअप, ताकि हम क्या निकाल पाए, मैग्निफिकेशन निकाल पाए। तो चलो one upon F is equals to one upon V minus one upon U, one upon V minus one upon U, ठीक है। चलिए वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। अब मैं क्या करूं, जब मेरे को U और F के बीच में रिलेशनशिप सेटअप करना था तो मैंने U से मल्टीप्लाई किया था, अब मुझे V और F के बीच में रिलेशनशिप सेटअप करना है कि मैं मैग्निफिकेशन निकाल पाऊं, तो मुझे किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, V से मल्टीप्लाई करना करना पड़ेगा। तो मैं V से मल्टीप्लाई करता हूं, V by F is equals to V by V minus V by U, ठीक है। ये क्या बन जाएगा, वन बन जाएगा, इसको मैंने लिख दिया one minus V by U। चलो V by U को इधर ले जाओ, V by U is equal to V by U is equal to one minus V by F, one minus V by F, ठीक है। V by U किसकी याद दिलाता है, मैग्निफिकेशन की याद दिलाता है। तो magnification is equal to F minus V upon F, सही लिखा क्या मैंने? हाँ सर बिल्कुल सही लिखा। तो लो भाई मैग्निफिकेशन के दो फॉर्मूले आपके पास आ गए, एक U और F के टर्म में और एक V और F के टर्म में, ठीक है। सिंपल सी बात थी, ये भी बहुत छोटा सा डेरिवेशन था, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है उन बच्चों के लिए जिनको फॉर्मूला भी यूज चाहिए, जिसको जिनको ये चाहिए कि भैया हमको हर चीज का फॉर्मूला बता दो, चाहे न्यूमेरिकल आएगा तो न्यूमेरिकल में हम फॉर्मूले से देखेंगे कि भैया हमारे पास ये ये वैल्यू है, इस फॉर्मूले में पुट करी और आंसर निकाल लिया। नहीं आई बात समझ में? अरे भाई देखो, कुछ बच्चे होते हैं जो एग्जाम में जाके हर चीज डिराइव करते हैं, कुछ बच्चे होते होते हैं जो दो तीन बार डेरिवेशन करते हैं, उसकी प्रैक्टिस करते हैं और उसका जो रिजल्ट होता है उसको एज अ फॉर्मूला बनाकर अपने दिमाग में फिट कर लेते हैं। आई मेरी बात समझ में? और जैसे ही न्यूमेरिकल उनकी आंखों के सामने आता है वो डेटा निकालते हैं, गिवन में डेटा लिखते हैं और अपना दिमाग चलाते हैं कि यार ये डेटा कहाँ लग सकता है, कहाँ लग सकता है, यहाँ लग सकता है और यहाँ से अननोन की वैल्यू फाइंड आउट हो सकती है। आई मेरी बात समझ में? तो आप, मैं ये बोलूंगा कि आप दूसरे टाइप के बच्चे बनो कि जो डेरिवेशन दो तीन बार कर लें, प्रैक्टिस कर लें और उसके रिजल्ट को क्या कर लें, याद कर लें। तो मैं आपको यही बोल रहा हूँ कि ये रिजल्ट भी याद कर लो और इसके पहले वाला रिजल्ट भी आप क्या कर लो, याद कर लो, ताकि आपको क्या है टाइम बचाने में मदद मिले। देखो डिराइव करके तो आप भी ले आओगे आंसर, दूसरा बच्चा भी डिराइव करके ले आएगा, कुछ गलत नहीं है उसमें, लेकिन टाइम बचेगा ना अगर आप आंसर याद रख लोगे तो, डेरिवेशन का आंसर याद रख लोगे तो। हाँ सर बिल्कुल सही है। चलिए इसको भी आप क्या कर लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए।
कर लिया? चलिए वेरी गुड, बहुत ही शानदार। तो इसी के साथ भैया हमारे ये छोटू सा डेरिवेशन खत्म होता है, है ना, जिसमें दोनों चीज़ें क्या कर ली हैं, पढ़ ली हैं, ठीक है ना। आपको Magnet Brains की आइडियोलॉजी के बारे में बिल्कुल पता होगा कि हम कंप्लीटली फ्री एजुकेशन देने में बिलीव करते हैं, और फ्री का मतलब ये नहीं है कि हमने कंटेंट से कॉम्प्रोमाइज़ करना सीखा हो, कंटेंट एकदम टॉप नॉच देते हैं। और ऐसा भी नहीं करते कि आपको एक चैप्टर पढ़ाया, दो चैप्टर पढ़ाया और तीसरे चैप्टर से बोल दिया कि चलो लाओ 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 लाओ, कोड लगाओ तीस परसेंट ऑफ मिलेगा, कोड लगाओ तीस परसेंट ऑफ मिलेगा, कोड लगाओ तीस परसेंट ऑफ मिलेगा। नहीं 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 नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। सब कुछ आपको free of cost already provide कर दिया गया है। लेकिन हम भी थोड़े प्यार के भूखे हैं, थोड़े प्यार के लालची हैं, तो हम क्या चाहते हैं कि आप भी हमें थोड़ा सा प्यार दीजिए जिससे हमें मोटिवेशन मिलेगा। वो प्यार आप हमें कैसे दे सकते हैं? हमारे वीडियोस को लाइक कर, करके, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, और अगर आप हमारे वीडियो को कंप्लीट करके देख लेते हैं तो आपको क्या करना है, उसे आग की तरह फैलाना है, शेयर करना है अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, जहां पर आप हंसी ठिठोली करते हैं, है ना, जहां पर आप क्या कहते हैं, कहकारी मारते हैं आप लोग, है ना। और अपने फैकल्टीज को भी बताइए स्कूल के कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म एग्जिस्ट करता है जो कंप्लीटली फ्री एजुकेशन देने में बिलीव करता आया है और करता रहेगा, ठीक है। चलिए भाई, इसी नोट के साथ हम इस लेक्चर को खत्म करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम मिलेंगे अपने नए डेरिवेशन के साथ। तब तक सावधान रहिए, सतर्क रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you very much.